नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका फार्मा रोग्स की यूट्यूब ए जूगिस्टन जनल में आज की ओड़ो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे एलर्जी की दवा के बारे में तो हम सीखेंगे कि कौन से अलग-अलग टाइप की एलर्जी होती है हमारे सरीर के बारे में तो हम यह सब अलग-अलग टाइप की एलर्जी हमें हो सकती है फिर तीसरी चीज हम सीखेंगे कि उसके रीजन्स वगड़ा क्या है कौन से कोजीज है कि जिसके करान अलर्जी होती है फिर उसके सिम्टम्स वगरा को समझेंगे अच्छे से डाइगनोसिस यानि की निदान कैसे हो सकता है वो हम जानेंगे ट्रीटमेंट के ओप्संस देखेंगे और कौन से दवाई या यूज होती है वो सभी के बारे में हम डीटेल में सिखेंगे आज के लेक्चर के अंदर तो ऐसी समझे कि आपको डीटेल में सिखना है अलग-अलग दवायों के बारे में बीमारयों के बारे में तो आप मैडिसिन कूर्स को join कर सकते हैं, तो ये course को join करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं, link आपको description box में मिल जाएगी तो अब आते हैं, topic पे और समझते हैं allergy की दवा के बारे में तो सबसे पहले हम जानते हैं कि allergy क्या है, तो allergy क्या है कि हमारे body की या फिर हमारी immune system जो है abnormal reaction करता है, कि जब भी हमारे शरीर के अंदर कोई foreign substance center होता है, तो तुरंध हमारे body की जो WBC होते हैं, जो immune system होती है, वो उसके सामने reaction करती है, और जिसके करने जो condition produce होती है, उसको हम allergic reaction कहते हैं, तो यहापे आप systematically समझोगे, तो easily आपको समझ में आ जाएक है, तो सबसे पहले आप देखो कि कोई ऐसा allergen, allergen यानि कि ऐसा substance कि जिसके करण जो हमें allergy होती, तो वो हमारी body के अंदर समझोगी, कि किसी भी तरह से enter होता है, तो तुरंध हमारे जो immune system की जो cell होते हैं, वो activate हो जाते हैं, और उनके सामने B cell जो हो produce होते हैं, और एक immune system जो अपना काम करना शुरू कर देता है, और ये immune system जो abnormal react करती है, वो allergen के सामने, और उसके करण हमारे सरीड के अंदर immunoglobulin E, कि जिसको हम IgE कहते हैं, उसका level बढ़ता है, और साथ-साथ जो एक chemical के जिसका नाम है histamine, उसका believer जो हमारी सरीड के अंदर बढ़ता है, और उसके करण कुछ symptoms होगे रहा, देखने हमें को मिलते हैं, सरीड के अंदर तो, अब आपको समझना जरूरी है, कि allergen क्या है वो सबसे पहले जान लिजिए, कि बहुत सारे allergens हो सकते हैं और allergen ऐसा substance है कि मान लो कि कोई एक person को उसकी allergy होती है, तो दूसरे person को उसकी allergy नहीं भी होती है जैसे कि सबसे पहले आप देखो, कि ये जो soya है, या फिर soya bean मान लो soya bean समझे कि कोई एक person खाता है, तो उसको कोई allergy नहीं होती पर देखो कि एक जवगरा है किसी को एक की ऐलर्जी होती है किसी को नहीं होती किसी को पीनट्स यानि कि जो हम मुंगफली कहते हैं उसकी किसी को ऐलर्जी होती है किसी को नहीं होती है तो जैसे ही यह मुंगफली आपके सरीर के अंदर एड्टर होती है तो समझो कि किसी को उस सबसे पहले तो किसी को drugs की भी allergy होती है जैसे कि हम सीखते हैं कि penicillin के समझे कि किसी को allergy है किसी को cephalospurin class के drugs की allergy या फिर किसी भी अलग-अलग medicine की लोगों को allergy होती है तो allergy का सबसे पहला type यह है कि किसी की drug या फिर किसी medicine की आपको allergy है फिर second हम type देखे तो वो है food allergy के अलग-अलग type के जो foods होते है जैसे कि milk है तो कि उसे लोगों को milk की allergy है ते कि जो milk सबंदित कोई भी चीज वो खाते है तो तुरांद उनको allergic reactions देखने को मिलते हैं उनके सरीर के उपर फिर इसी तरह से fees है, cell fees है, eggs वगिरा है, peanuts है, tree nuts आप देख लो, wheat है या फिर soya bean तो इसे बहुत सारे अलग-अलग type के foods की लोगों को allergy होती है फिर तीसरा हम देखे तो insect की allergy, मनले कि कोई insect bite करता है जैसे कि mosquito जिसको मच्छर कहते है, कि मच्छर के काटने के बाद तुरंट आपके body के उपर इस तरह से allergic reactions देखने को मिलते हैं या फिर मधु मक्की के काटने से भी ऐसे allergic reactions जो वो देखने को मिलते हैं तो जैसे को ये insect bite करता है, allergic reaction होना सुरू हो जाती है चौती हम देखे तो latex, कि latex या फिर जो rubber होता है उसकी भी लोगों को allergy होती है तो कई बार product भी इस तरह से use करते हैं कि latex free हो, rubber free product वो use करते हैं जैसे ये problem ना हो, पांचवा हम देखे तो mold के करण भी allergy हो सकते हैं इस तरह से देखो कि दीवालों के उपर भी इस तरह से mold वगेरा करे बार जम जाती है या फिर जो अलग-अलग type के mushrooms होते हैं तो कोई एक person उसको खाता है जो खाने लाएक जो mushrooms होती है तो उसको कुछ problem नहीं था पर किसी कुछ मानलो वो mushroom की या फिर mold की allergy है तो उसको बहुत सारे allergic reactions हो जाते हैं फिर animals की allergy के like cat वगेरा है, dog वगेरा है तो उनके भी allergy हो जाते हैं कि उनके discharge के contact में आते हैं उनके बाल के contact में आते हैं तो भी लोगों को जे वो allergy हो जाती है फिर pollen की allergy काफी ज़्यादा लोगों को होती है कि जैसे ये atmosphere के अंदर pollen की मातरा जे वो बढ़ती जाती है ऐसे ऐसे उनको allergic reactions जे वो देखने को मिलते हैं तो reasons यही सब है कि जितने भी अलगले type है उसी related reasons है कि जैसे कि किसी को dust है उसकी allergy है तो dust के करण उसको ये problem हो सकता है तो वो एक reason बनेगा आपके लिए allergic reaction के लिए ऐसे ही समझे कि inhalation के थरूप pollen आपके body के अंदर गई है तो उसके करण आपको ये सरीर में allergy हो जाएगी उसी तरह से animal denders वगेरा है फिर मदुमक्खी के काटने से किसी दवाई के कारण milk है, medication है, latex है, jewelries वगेरा है तो ऐसे बहुत सारी जो allergens होते हैं उसके करण आपको allergy होती है अब जो main समझना है उसके symptoms के बारे में तो अलग-अलग symptoms जो वो देखने को मिलते हैं तो उसमें पहला हम symptom देखे common तो वो है racist बन जाना आपके skin के उपर कि मान लोग कि किसी को allergy है और वो allergen के contact में जैसे ही आता है तो skin के उपर इस तरह से ये दाने बनना सुरू हो जाते हैं कि जिसको हम racist वगेरा कहते हैं फिर second हम देखोए तो इस तरह से allergic reactions जो वो आपके सरीर के उपर देखने को मिलती है कि इस तरह से ये आप देख रहें कि pimple-like structure डेवलफ होना सुरू हो जाता है allergic reactions के तौर पे फिर swelling हो जाती है lips के उपर तो आप देखो कि जैसी आपको आप allergen के contact में दा या फिर किसी insect ने आपको bite कर लिया तो तरह तो उसके allergic reactions के तौर पे swelling हो जाएगी आपके lips के उपर फिर face के उपर कुछ लोगों को सूजो ना जाती है फिर एक और symptom हम देखे तो उसके करण आपको itching होती है काफी जदा itching होती है खुजली होती है जिसको हम कहते है कि जहाँ पे BSA allergic reactions is develop हो रहा है तो especially आपको itching होती है फिर runny nose जिसको बाइती नाख हम कहते है या फिर sneezing जिसा आपको feel होता है फिर lacrimation एक खास यहाँ पे देखने को मिलता है कि जो आपकी आखों में से जो वो पानी आने लगता है watery eyes जिसको हम कहते है या फिर breathing problem होता है किसी को कि अगर उसको allergy है किसी substances की और उसके contact में आते है तो तुरंद उसको यह problem होना सुरू जाता है फिर नाख में से पानी आने लगतना यह एक symptom develop होता है और gastrointestinal tract के related symptoms जैसे कि nausea vomiting जैसा feel करता है pit में दर्ध होना breathing करने में problem होना dizziness और कुछ लोगों को diarrhea वगेरा हो जाते है तो यह है main 10 symptoms कि जो allergy के कारण होते है फिर अब बात मत नहीं अच्छे से diagnosis के बारे में कि उसका निदान कैसे हो सके कैसे हम reason find out कर सके कि आपको allergy क्यों हो रही है और कितनी मात्रा में allergy आपके सरीर के अंदर बढ़ी है तो सबसे पहले medical history patient के check की जाती है कि उसमें proper अच्छे से पूछा जाता है कि उसको कोई दवाई आखे allergy है या फिर past में कोई दवाई खाए थी तो उसके करन कोई allergic reaction हुए थे या नहीं तो proper medical history check की जाती है allergy test भी किया जाता है IGE test perform किया जाता है और symptom based भी diagnosis हो जाती है तो medical history में खास कर पूरी A to Z history patient के लिए जाती है उसके लिए proper उसके साथ patient counseling होना जरूरी कि मानलो patient के साथ 10 minute 15 minute आपको अच्छे से बाच्चित करनी होते है कि जिससे आपको पता चलता है कि उसको past में कोई problem था या नहीं कौन सी दवया वगेरा ली थी फिर allergy test आप करवा सकते कि जिससे पता चलेगा कि कौन से allergen के करन आपको ये allergies वगेरा हो रही है फिर तीसरा जो है वो IGE test किया जाता है कि जिसको immunoglobulin E test कहा जाता है हमने starting में एक देखा कि जैसे ये allergen हमारे सेरिर में enter होते है तो IGE जो है वो produce होता है तो IGE कितनी मादरा में है वो test से बता चलता है और उसका इस तरह से result मिलता है तो जो adult होते हैं उनमें 3 से लेकर 423 के आसपास जो IGE level होता है कि यहाँ पर एक report है कि जिसके अंदर patient का IGE level आप देखो तो 916 के आसपास है तो उसका मतलब हम यह कर सकते कि उसका 100 के नीचे होना चाहिए पर उसके बज़ाई ये 916 जितना है तो यहाँ पर हमें पता चलता है कि IGE का level जो हो कितना बड़ा हुँ है कितना increase हुआ है IG level और जितना IG level ज़्यादा होता है उतने आपके सरीर के अंदर allergic reactions जो है वो ज़्यादा देखने को मिलते है तो target यह रहता है कि उसको कम करके 100 से नीचे आप ला देते है तो तुरन यह problem जो है वो ठीक हो जाता है फिर symptom based diagnosis होता है कि patient के symptoms check किया जाते है कि सरेर के उपर उसको rashes है blister develop हुए है नागा में से पानी आ रहा है सूजन देखने को मिल रही है या नहीं eyes में irritation मतलब कि eyes में से पानी आने लगना itching जैसा feel कर रहा है तो उसके symptoms पर से पता चलता है फिर अब बात करते है treatment की तो treatment में जो सबसे पहला option है वो है allopathic medicines का वो हम आगे समझेंगे फिर homeopathic में भी उसका इलाज दिया गा है और आयर्विधिक medicines में भी उसमें use की जा सकती है तो सरुआत करते है allopathic medicines में तो उसमें anti histamines जो है वह सबसे ज़्यादा use होते है because जो हमने सरुआत में देखा कि हिस्टे माइन की मात्रा जो है वो सेरियर में बढ़ती है और उसके करण allergic reactions काफी ज़्यादा होते है तो anti histamines का यहाँ पे लेना काफी ज़रूरी बनता है हिस्टे माइन को कम करने के लिए ल्यूकोट्राइंड मोडिफायर्स भी यूस किये जा सकते है कॉर्टिकोस्टेरोइड्स anti IgE drug की जो IgE की मात्रा को कम करेगी और lotion and creams के भी option रहते हैं जो आप topically यूस करते हैं तो सरुआत करते हैं anti histamines anti histamines में सबसे famous medication है वो है phenyramine mallet इसका एक marketed formulation आप देख रहे है evil 25 करके तो उसके एक याट दो tablet ये वो patient ये वो दिन में ले सकता है कि उसका dose रहता है 25 से लेकर 50 mg जितना आपको per day में लेना है तो आप ये 25 mg के tablet रहता है तो वो उसको एक बार या फिर इसको दो बार ये वो patient ले सकता है फिर second option बनता है उसका injection का ही कि phenyramine evil का ही आप देखो तो injection आता है तो वो भी same dose में यूज किया जाता है फिर chlorphenyramine का भी एक option है आपके पास कि जिसका dose रहता है 2 से लेकर 4 mg जितना orally per day जितना तो समझे कि उसके आप 2 mg के tablet यूज कर रहे है तो उसको दिन में 2 बार अप ले सकते है और 4 mg का समझे कि आपके पास tablet है तो उसको दिन में एक ही बार जिए वो यूज करनी चाहिए तीसरा option बनता है लॉराटाड इनके tablets का कि जिसका dose रहता है 10 mg per day orally रहता है कि ये जो 10 mg की जो tablet है वो सिर्फ एक ही बार जिए वो patient को लेनी होती है दिन में चौथा option देखे तो satrazen के tablets का रहता है कि उसका भी similar dose है कि 10 mg इतना orally आपको लेना होता है दिन में सिर्फ और सिर्फ एक ही बार तो धियान रखना है कि एक ही tablet ले 10 mg का 5 mg का जो कि आपको मिलता है तो वो दो tablet खा सकते है पांच वो option बनता है लिवो सेट रिजन का कि जो 5 mg की strength में available होती है उसका dose रहता है 5 mg orally per day मनलब कि एक ही tablet जो पेशन दिन में इसकी use करता है चटा है facts of inadin का कि यहाँ पे आप देख सकते हैं Sanofi का एक marketed formulation Allegra करके 120 mg के tablets वहाँ पे आपको मिलते हैं और IP के standards के according to उसको बनाए हुआता है तो उसका जो dose रहता है 120 से लेकर 180 mg जितना रहता है per day जितना तो यह tablet सिर्फ वर सिर्फ आप दिन में एक ही खाये तो वो बेटर रहता है कि जिससे side effects जगे रहा है जो है वो come home साथवा option देखे anti-histamines के अंदर तो वो है bilastin के तो यह काफी एक नई medication है anti-histamines के अंदर कि जिसका dose रहता है 20 mg पर day जितना अब second है हमारे पास option वो है lukotriand modifiers का तो lukotriand modifiers के अंदर Monty Lucas जो काफी famous medication है कि जिसका dose रहता है 10 mg पर day जितना और उसका combination भी available होता है जहाँ पर आप देख सकते कि Montec LC करके जो है कि जिसके साथ anti-histamines combination में है levocetrizin और यह जो है वो tablet आपको एक ही लेनी होती है अब बात करते हैं तीसरे option की वो है corticosteroids का कि अलोपेथी में steroids भी use किये जाते है allergy को ठीक करने के लिए तो prednisolone का सबसे पहले एक option यहाँ पर बनता है कि जिसका dose रहता है 5 से लेकर 60 mg orally per day के हिसाब से तो proper आपको medical super reason में steroids यूज़ करने होते है because steroids से भी कई बार side effects बढ़ सकते है तो यह ध्यान रखना है second triamcinolone का यहाँ पर option रहता है कि जो किना कोड करके उसका एक famous marketed formula इसका injection भी available होता है as well as cream भी available होती है और tablet भी available है जिसका dose कास कर रहता है 4 से लेकर 32 mg जितना रहता है per day की हिसाब से तो उसी का आप यहाँ पर देख सकते है paste आती है तो वो जो यह वो patient दिन में एक या फेट दिन में दो बार जहाँ पर वो allergic reactions हुई है वहाँ पर जो आप लगा सकते है तीसरा देखे तो dexamethazone का option रहता है dexona के यहाँ पर आप tablets देख सकते है तो उसका dose रहता है 0.5 से लेकर 5 mg पर देज इतना पर ध्यान यह रखना है कि जब भी आप यह medications लेते हैं तो दो tablet के बीच में at least 6-8 गंटे का time interval रखना काफी ज़े वो जरूरी बनता है चौधा option है बीटा मेथासोन का कि वो भी same dexamethazone की तरह है उसका dose रहता है 0.5 से लेकर 5 mg औरली पर देज इतना डियाफलाजा कोट भी यहाँ एक option है कि जिसका initial dose रहता है 60 से लेकर 120 mg पर देज पर यह ज़्यादा से आपको 3 दिन तक ही लेना चाहिए ज़्यादा दिन तक लेने से उसके side effects जो काफी ज़्यादा होते हैं तो यह सभी medications के individual videos भी available है तो PharmaRox channel में आप medicine playlist में जाओगे तो यह सभी medications के आपको individual videos भी detail में सिखने के लिए मिल जाएंगे चछटा option आप देख सकते हैं यहापे medrol के tablets का कि जिसके अंदर salt content रहता है methyl pretnisolone और उसका dose रहता है 4 से लेकर 32 mg जितना पर day जितना अब steroids के बाद चौथा option हमारे पास है anti-IgE drug का कि यह कोई भी दवाईों से आपका IgE level कम नहीं हो रहा allergy कम नहीं हो रही कि मालो आर्ठी के रिया कि आपको symptom है allergy greenitis के symptom से अस्थम आगे symptom हो रहे है IgE बढ़ने के करण तो फिर आपके पास यह Xolair का option रहता है कि जिसके अदर दवाई रहती है omelizumab तो उसका dose जिवो proper calculation से find out किया जाता है कि आपका IgE level कितना है age कितनी है height weight वगरा कितना है उसके according to dose जिवो उसका तैयार होता है कि जो आप Xolair की website open करते है तो वही पो आपको dose calculation जिवो मिल जाते है कि जिसका जो single use vial खासकर 150 mg के अंदर available होता है फिर अब बात करते हैं homeopathic medicines के तो homeopathic के अलग-अलग options है हमारे पास जिसे के arsenic album का option बनता है फिर alien क्यापा का option मलता है nitram, moore है, sabadila है और arundo तो उसके marketer formulation आप देखो तो यहाप आप देख सकते हैं arsenic album करके 30CH के अंदर और arundo यहाप आप देख सकते हैं तो यह दोनों drops है वो 2 या 3 drop patient use करते हैं पानी में डालके दिन में 3 बर या फिर maximum आप 5 जितने drops यूज कर सकते हैं दिन में 2 बर और उसको dilute करना होता है पानी के अंदर फिर दूसरा option बनता है alien क्यापा का यहाप देख सकते हैं nitram, moore का यहाप पे हैं और sabadila के 30CH में ही concentration में आपको यह homeopathic drops मिल जाते हैं पर उसको आपको proper जो homeopathic physicians है उनके direction के according to a proper use करने चाहिए अब बात करते हैं आयरुविदिक के अंदर तो आयरुविदिक में हिमालिया भ्रेसोल का एक option काफी अच्छा रहता आपके पास कि जिसके 2 tablet patient दिन में 2 बार यूज करता है जिसमें healthy वगएरा के extract रहते हैं उसके chemical constituents रहते हैं और तुलसी के extract रहते हैं जिसके एक natural आपको एक remedy मिलती है जिसके आपके allergy वगएरा कम हो दिया cream and lotions में आप देखो तो आपको ये खास use करना चाहिए कि जहाँ पे allergic reactions आपको हो रही है तो वहाँ पे आपको ये caladryl का जो lotion होता है वो खास लगाना चाहिए जिससे आपके खुझलिव अगएरा कम हो जाएगी और वो जो racist बने हैं वो दीरी-दीरे खाफी खतम हो जाएगे तो उसके अलग-अलग marketer formula आपको बन सकते हैं calamine करके lotion आता है caladrine आता है बच्चो में सा problem होए तो हिमाल्या का एक आपको ये पास option बनता है calamine lotion का कि जो बच्चो के लिए बनाया है फिर creams में हम देखे तो betonovate N और betonovate C के आपके पास option रहते कि जो दिन में दो या तीन बार patient लगा सकता है और आखरी एक options देखे तो dermicam OC और dermicam OC plus कि जो alchem laboratories उसको बनाते हैं तो ये भी cream के option आपके पास रहते हैं तो ऐसे समझें कि आपको detail में सिखना है तो बहुत सारी दववयों के बारे में बीमारियों के बारे में तो medicine course को join कर सकते हैं या फिर हमारे mobile application को डाउनलोड कर सकते हैं link description box में मिल जाएगी Good luck and all the best